इंशाल्लाह आज की क्लास में हम जो है projectile के बारे में पढ़ेंगे भाई। पहली चीज़ क्या है, projectile किसको बोलते हैं, projectile, ठीक है। अब और से सुनिए, कोई बॉडी को हम समझिए ऊपर फेंके, समझो at an angle of 90 degrees, तो ये 90 डिग्रीज की बॉडी क्या है, सीधा ऊपर जाएंगी, यानी एकदम वर्टिकल फेंक रहे बोला सर, फिर वापस आ जाएंगी, यानी इसका जो पाथ है ये स्ट्रेट लाइन बनेगा। लेकिन सपोज़ 90 डिग्री से हट के कोई और एंगल से फेंके हम, कोई और एंगल से फेंके, तो ये सपोज़ ऐसा फेंका मैं, तो ये जो है ना इसको बोलते हैं projectile. ये जो पाथ है इसका, यानी ये जो रास्ता तय करा, TRAJECTORY बोलते हैं, इसको parabola बोलते हैं, इसको parabola, ठीक है। तो कैसा ही फेंक सकते हैं आप ये पूरे projectile से, बोला सा ये है ना, ये पूरे projectile से body thrown with an angle other than 90 degrees, 90 degrees नहीं, बॉडी को ऊपर फेंक रहे, body thrown upwards with an angle other than 90 degrees, 90 से हट के जो एंगल से फेंकेंगे आप, वो कैसा भी जो क्या बनेगा, वो projectile बनेगा। और ये जो पाथ फॉलो हो रहा, TRAJECTORY बोलते हैं, ये parabola है। अब ये जो प्रूफ करना है आपने को एक बार याद रख लेना, parabola का इक्वेशन क्या आता है, y equals to a x plus b x square, ठीक है। यहाँ पे जैसा जरूरत पड़ती है वैसा समझा रहा हूँ मैं, यानी यहाँ पे y है, यहाँ पे x है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, ये a b कुछ भी कॉन्स्टेंट्स हो सकते हैं, y in terms of x and x square, तो ये रहेगा इक्वेशन ऑफ, ये रख लेना y equals to, इसको बोलते हैं equation of parabola, equation of parabola. तो ये जो projectile है, है ना, इसको parabola हटा बोल के इसको प्रूफ करना है। तो प्रूफ कैसे करेंगे हम, अगर ये फॉर्म में आ गया y equals to a x plus b x square, तो इसको बोलेंगे हम parabola, ठीक है। अब इसके बारे में हम समझेंगे एक एक चीज़ कैसा करना है अपने को। अब देखिए हम इसको जब फेंक रहे हैं, आप गौर से देखिए, इसमें दो टाइप की वेलोसिटीज होते हैं। एक तो ये बॉडी ऊपर के साइड जा रही, एक तो ये बॉडी ऊपर के साइड जा रही, इसलिए इसको वर्टिकल बोलेंगे। और साथ में क्या है, ये चीज़ ये साइड पर जा रही है, इसको बोलेंगे हॉरिजॉन्टल। अब देखिए जब भी पॉइंट जाएगा तो ये दो चीज़ें ट्रैवल हो रहा है इसमें, इसमें हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी भी आ रही है, यानी ये राइट साइड भी जाते आ रहा और ये ऊपर भी जाते आ रहा। तो इसमें हम बोलेंगे इसमें दो टाइप के वेलोसिटीज होते हैं। तो ये जो वेलोसिटी है इसको हम रिजॉल्व करते हैं। रिजॉल्व कैसा करते हैं, एक बोलेंगे हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी और एक बोलेंगे वर्टिकल वेलोसिटी। सपोज इसको जब फेंक रहे हैं इसकी वेलोसिटी सपोज you है, समझो यू है, तो याद रख लेना हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी और एंगल थीटा है, है ना, angle with which the body is thrown, ठीक है। तो याद रख लेना ये जो हॉरिजॉन्टल है ये रहेगा u cos theta, horizontal velocity, और जो वर्टिकल रहेगा ये रहेगा you sine theta. तो याद रख लेना हम क्या करेंगे, इसको दो कंपोनेंट्स में चेंज करेंगे। जो वेलोसिटी से फेंक रहे हैं उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट रहेगा you cos theta और वर्टिकल कंपोनेंट रहेगा you sine theta. अब ये जब थ्रो कर रहे हैं हम, देखिए नीचे, नीचे से जब ऊपर जाएंगे मैक्सिमम पॉइंट तक जाएंगे, इसका वर्टिकल वेलोसिटी चेंज होते रहता, लेकिन हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी जो है you cos theta, ये पूरे है ना स्टार्टिंग से लेके एंड तक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कांस्टेंट रहता। अब सपोज देखो हम क्या करेंगे, थोड़ी देर के बाद देख रहे हैं, समझो सपोज इतना डिस्टेंस है ना, ये y cover करा और ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस x करा। Let it covers a distance of horizontal x and vertical y after time t. Time t के बाद सपोज ये हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट हमारा x है और वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट y है। तो पहले हॉरिजॉन्टल के बारे में पढ़ेंगे हम, हॉरिजॉन्टल मोशन, ठीक है। अब हॉरिजॉन्टल मोशन में अभी समझाना मैं कांस्टेंट रहता है, इसके लिए सीधा वेलोसिटी का फॉर्मूला यूज़ करते हैं, सॉरी वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल के लिए फॉर्मूला यूज़ करना सीधा। हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है कांस्टेंट वेलोसिटी, इसमें कुछ भी चेंज नहीं रहा, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ करेंगे हम, velocity equals to distance by time, ठीक है। तो वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी को सी हमारे पास you cos theta, इसलिए you cos theta लिखना। डिस्टेंस कितना ले रहे हैं हॉरिजॉन्टल का, हम एक्स ले रहे हैं, इसलिए एक्स डिस्टेंस हो गया एक्स बाई टाइम टी लिख डालो। इसमें से हम टाइम मालूम कर लेना, कैसा टाइम इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा u cos theta into t equals to x. U cos theta वो साइड ला लो, डिवाइड हो जाता, तो टी हो जाएगा x से divided by u cos theta. इसको हम नोट कर लेंगे वन, ठीक है, बाद में जरूरत पड़ती है इसकी। तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस एक बार रिवाइज कर लो, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगा, इसलिए इसका फॉर्मूला रहेगा सीधा direct formula, velocity equals to distance by time, displacement by time. Velocity horizontal को सी हमारे पास you cos theta, distance क्या ले लिया हम एक्स बाई टाइम क्या ले लिया टी, तो इसमें से टाइम मालूम कर लो, टी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिए टी आ गया, इसको हम नोट करेंगे वन। अब वर्टिकल मोशन देखेंगे, इसका वर्टिकल मोशन जो रहेगा ये क्या है, इसमें acceleration due to gravity add करेगा, इस वजह से हम ए को लिखेंगे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ऊपर के साइड फेंक रहे ना इसलिए माइनस जी, ए को लिखेंगे माइनस जी, है ना। और डिस्प्लेसमेंट क्या ले रहे हैं हम, एस, डिस्टेंस ले रहे हैं हम वाई, ठीक है। हाँ, अब ये जो है इसको अब हम जब फेंक रहे हैं, अब इसको कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे देखिए अपन, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लीजिए। अब ये फॉर्मूला है हमारे पास S equals to U T plus half A T square, ठीक है। अब यहाँ पे टी भी मालूम कर लेना, एस गौर से देखिए, S equals to U, U को को रहेगा वर्टिकल में, यू क्या है अपने पास, यू है you sine theta, you है you sine theta, इसलिए यू की जगह पे लिखेंगे हम you sine theta. स्टार्टिंग में बताना मैं, वर्टिकल कंपोनेंट है you sine theta. Time क्या है टी, टी यहाँ पे मालूम कर लिए हम, तो टाइम की जगह पे टी डालो x by u cos theta, ठीक है, plus half into A, A क्या है माइनस जी है ना, तो यहाँ पे माइनस लिख डालो minus g into T square, T क्या है हमारे पास x by u cos theta, तो स्क्वायर वो तो क्या हो जाएगा देखिए, स्क्वायर पूरे को स्क्वायर कर देंगे, x square by u square cos square theta, ठीक है। थोड़ा इसको अच्छा देखिए अब ये हो गया। अब क्या लिखेंगे, y इक्वल्स टू, देखो ये u u कैंसिल, ठीक है, ये sine by cos, sine by cos होता है tan थीटा, तो इसको ऐसा लिख सकते हैं हम tan theta into x minus one into g क्या होता है जी, जी यहाँ पे कंटिन्यूशन करो मैं x square by u square cos square theta. क्या लिखे हम, वन इंटू जी हो जाता जी, नीचे टू है ना इसलिए टू, नीचे टू है सॉरी यहाँ पे टू आएगा ना, उसके बाद एक्स स्क्वायर, फिर नीचे गया यू स्क्वायर कॉस स्क्वायर। अब बस लास्ट दो स्टेप्स है, y इक्वल्स टू इसको हम ऐसा लिख सकते हैं tan theta into x minus, ये x को अलग कर लो, इसको ऐसा लिख रहा हूँ मैं g divide by two u square cos square theta, इसको ब्रैकेट लिख डालो, ये लिख डालो एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे tan थीटा और ये जो है ये कांस्टेंट वाला सब। अब वेरिएबल्स कौन से कौन से अपने पास, y यहाँ पे है, x यहाँ पे, एक्स स्क्वायर। सपोज ये कांस्टेंट को a समझो आप और ये कांस्टेंट को b समझो, ठीक है। तो इसको ऐसा सकते हैं ना y equals to a x, ये माइनस के साथ में ला लो b, तो ये हो जाएगा बी एक्स स्क्वायर। तो अभी स्टार्टिंग में बताए थे, देखिए आप ये y इक्वल्स टू ये tan थीटा कांस्टेंट, इसको a समझो, वैसे g by two u square cos square theta minus के साथ ले लो बल्कि, ठीक है, ये प्लस समझो, ये माइनस समझो, इसको b समझो, तो ये हो गया y equals to a x plus b x square. This is the equation of a parabola. Therefore क्या बोलेंगे, the path followed by a projectile is a parabola. अब इसी को जो है मैं रेटिंग सिंह, क्योंकि इसमें सही नहीं आ रहा, डिस्क्रिप्शन सही नहीं आ रहा, इसी को मैं आपको जो है हाँ इसको है ना टेक्स्ट में रिटर्न करके बता, देखिए आप गौर से सुनिए। projectile समझाते याद है, a body thrown upwards at an angle other than 90 degrees, other than 90 degrees is called projectile. The path of a projectile is a parabola. अब इसको प्रूफ करें कैसा, ये बाहर नहीं करना, खाली इसको याद रखना। Consider a body thrown with an angle at an angle theta, ये ब्रैकेट में ऐसा लिख डालो theta not equals to 90 degrees, समझ गए ना भैया। तो 90 नहीं रहा तो कैसा भी ये क्या बनेगा, parabola with the horizontal with initial velocity क्या ले लिए हम यू, ठीक है। अब क्या है तब let it covers a horizontal displacement, horizontal displacement क्या ले लिए हम वर्टिक एक्स, और वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट क्या लिए वाई इन टाइम टी, यानी हम जो कंसीडर कर रहे हैं उसको लिख डालना, बस वही है प्रूफ में। अब इसको क्या कर रहे हैं हम, u is resolve into horizontal component u cos theta and vertical component u sine theta. अब नेक्स्ट बिट देखिए आप, हॉरिजॉन्टल मोशन, ठीक है। अब हॉरिजॉन्टल मोशन रिमेन्स कांस्टेंट अभी बताया ना, इसलिए हॉरिजॉन्टल के लिए एक ही फॉर्मूला रहेगा, डिस्प्लेसमेंट एक्स है हमारे पास और हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है u cos theta time t है, तो फॉर्मूला क्या रहेगा, velocity equals to displacement by time. Velocity क्या है, यू कॉस थीटा, डिस्प्लेसमेंट है एक्स बाई T. अब इसमें क्या होगा देखिए u cos theta, t the cross multiply करें अभी बताना, तो टी आ गया u by x cos theta, इसको वन नोट कर लूँ। वैसे vertical motion is acted upon acceleration due to gravity, इस वास्ते ए ले लिए माइनस जी, डिस्प्लेसमेंट ले लिए वाई, और यू क्या है वर्टिकल के लिए u sine theta, और टी क्या है अपने पास x by u cos theta, अभी प्रूफ करें ना। अब इसमें डालो u y s equals to u t plus half a t square में डालना, ये क्या है इक्वेशन ऑफ मोशन है ना, काइनेटिक इक्वेशन, काइनेमेटिक इक्वेशन में डालना। Y इक्वल्स टू यू क्या है हमारे पास u sine theta, t ऊपर मालूम के लिए टी है x by u cos theta minus half into g into u square, x by u cos theta whole square, ठीक है। अब ये यू यू कैंसिल हो गया, sine by cos tan theta हो गया, इसको जैसा भी बताना भाई अलग कर दिया हम पूरा, तो g u square by two cos square theta अलग कर दिया इंटू एक्स स्क्वायर, इसको समझो आप बी, इसको समझो ए, तो y equals to a x plus b x square हो गया। But this is the equation of parabola, therefore the path of a projectile is a parabola. तो ठीक है ना भाई, ये हम जो है प्रूफ करें, इसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में इसके हाइट ये थोड़ा रिफ़र करेंगे। अगर भाई आप लोग को फ़ायदा हो रहा, समझ में आया आपको, तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में इसका हम कंटिन्यूशन करेंगे। और एग्ज़ाम में भाई फिगर उतारना बहुत ज़रूरी है ना, ये फिगर उतारना, इसमें क्या है कंपोनेंट्स भी डिवाइड कर इसे बता डालो। अब इसको जो है नेक्स्ट क्लास में हम इसके मैक्सिमम हाइट और रेंज जो है इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में इसको कंटिन्यू करेंगे।